रोठी हुई मुझे से यूँ मेरी जिन्दगी क्यूँ हो खोई हुई जाने कहा मेरी हर खोशी हूँ किसे अपना कहें कोई अपना नहीं कैसे जीना मुझे ए मेरी खुदा बता मुझे हैंके रहे और तू कैसे रुके खुदाया बस मेरे नहीं है ए मेरे खुदाया उस समझाए तको लिखता है तक दिन्दी हत जो जाने थावा उस से नहीं है गिराया ए मेरे खुदाया रुटाया रुटा तो तू गुदाया उसदो दूग रहा दि ख़ुन है जो है माती फुलिना हो रही है ऐसल दी ये भी, है जिल दिल किये लिए भी लुपा वैविन कड़ा रहा दिल कोरख रहा दो खचार writing किस तरह मुझे मेरा गंदी अजीब है कांटों से भरे रास्ते मेरा नसीब है मेरे खाली हाथ कुछे भी हो गई दुआ खुछा क्यों मना तो को हैं दिले ऐ मेरे खुदा बता मुझे हैं दिर रहे ये असूद कैसे रुके खुदाया मत में मेरे नहीं है ए मेरे खुदाया है जब जानता तो लिखता है तक दिले हाथ जो गई था वाओ उस दिले है गिराया है नेरे खुदाया रुटा है दिल खुदाया रुटा को तो गुदाया हुदाया रुटाया रुटा को तो गुदाया हुदाया रुटाया रुटाया हुदाया रुटी हुई मुझसे यू मेरी जिन्दगी क्यों खोई हुई जाने कहां मेरी हर खुशी क्यों जिसे अपना कहे कोई किसे अपना कहे कोई अपना नहीं कैसे जीना मुझे ए मेरे खुदा बता मुझे है गिर रहे ये आसू कैसे रुखे खुदाया बस में मेरे नहीं है ये मेरे खुदाया है सब जानता तू लिखता है तक्दीरे हाथ जो मैंने थामा उसी ने है गिराया जिस वेक्ति का हाथ थामा था उसी ने गिरा लेगा ये मेरे खुदाया तूटा है दिल खुदाया रूठा जो तू खुदाया जब से तू हमसे रूट गया, तब से यह दिल तूट गया दुआए जो है मांगी, पूरी ना हो रही है, बहुत दुआए मांगी राथनाएं कर रहे हैं, पर पूरी हो नहीं रही है है सदके दिये भी, सदके बहुत दिये, दान बहुत दिया सजदे किये भी सजदे तेरे सामने सजदे किये और सदके दिये परंतु तूटा है दिल खुदाया लिप्टा है किस तरह मुझे मेरा गम भी अजीव है काटो से भरे रास्ते मेरा नसीब है मेरे खाली हाथ से भी हो गई दुआ खफा क्यू मनन तो को है गिले ए मेरे खुदा बता तू है गिर रहे है आसू आत्मा दुखी हो गई है उदास हो गई है तूट गई है ऐसी भी अवस्ता ब्रामन आत्मा ओकी भी आचाती है कभी-कभी जबकि उदास हो जाती है व्यक्षित्व परसनेलिटी की बहुत सारे प्रकार है 1990s में इलेन एरन और उसका पती आर्थर एरन इन दोनों ने मिलकर एक नए प्रकार के विक्षित्व का नाम दिया था और उसको नाम दिया था HSP Highly Sensitive Person Highly Sensitive Person अर्थात बहुत सेंसिट्व है जिसको बाबा ने कल की अवसाकारवानी में कहा था चुई मुई लाजवन्ती का पौधा जो हता है चुई मुई चुई मुई अवस्था बाबा ने एक दूसरे अर्थ से कल प्रयोग किया था कि माया याद नहीं करते फिर भूल जाते है और फिर रूटते है बाब उनको कहते है वो जैसे कि क्या है चुई मुई चुई मुई की अवस्था है वो तो इस ब्राह्मन जीवन में भी ऐसी चुई मुई देवी या फीलिंग देवी या मलिका ए जजबात बहुत बात है तो आज हम इसी टॉपिक पर चर्चा करेंगे मलिका ए मलिका ए जजबात हिंदी Queen of Emotions Highly Emotional Personality बहुत ज़्यादा समवेदन शील आतमा है इन आतमाओं की एक विशेश केटिगरी ऐसा कहा जाता है संसार में 15-20% लोग HSP की केटिगरी में आते Highly Sensitive Person जिसको बाबा कहते है छुई मुई जिसको बाबा कहते है Feeling देवी और जिसको कहा जाता है मलिका ए जजबात इन में कुछ अच्छी बाते भी होती है पर कुछ दोश भी है अच्छी बाते भी बहुत सारी है दोश भी है और ये सारा निर्भर करता है प्रतिक्रिया पर जैसे एक राजा है उसके सामने चार अपराधी पेश किये गए ये कहानी हमने पच्छपन में सुनी थी जब हम स्कूल में थे तब ये एक चैप्टर में थी हिंदी बुक की तो एक राजा जिसमें जिसके सामने चार अपराधी पेश होते है चारों का एक ही अपराध है चोरी पर ये जो राजा है बहुत पार्खी है बहुत बुद्धिमान है देखते ही व्यक्तित्व को समझ लेता है क्या है तो पहला चोर आता है राजा कहता है उस चोर से तुमने अच्छा नहीं किया बस दूसरा चोर पेश किया जाता है राजा कहता है उससे डाटता है और कहता है इसको थोड़ा सा और अपर शब्द गालिया देकर यहां से निकाल दो तीसरा चोर आता है और उस तीसरे चोर को राजा कहता है इसको चार कोड़े लगाए जाए सजा के तोर पर और फिर चौता चोर आता है और राजा कहता है इसको गदे पर बिटाओ और मुंडन कराओ और सारे शहर में फिराओ गुमाओ इसको और सो बच्चे बिच्चे होगे सब गोबर और दूल इसके उपर फेके ये इसकी सजा है सब को आश्चर होता है एक ही अपराद चार अलग अलग सजा है राजा कहता है कि अब एक-एक चोर के पीछे एक-एक अपरादी लगा एक-एक गुपत चर लगाओ और दूसरे दिन सवा में पहला गुपत चर आता है वो बताता है कि जिस अपरादी को अभियुपत को आपने ये कहा था कि ये तुम्हारे लिए अच्छा ने ये तुमने अच्छा ने किया वो इतना अत्मगलानी से भर गया कि जाकर उसने खुद कुशी कर ली ये बहला सुसाइड हात मत्या कर ली उसने जीवगात दूसरा गुपत चर बताता है कि जिसको आपने बहुत टाटा बला बुरा कहा गालिया दिया पशब्द बोले वो इतना अत्मगलानी से भर गया कि वो शहर छोड़ कर चला गया अब मैं यहां नहीं रह सकता इतना यहां पर अपमान हुआ तीसरा जिसको चार कोड़े लगे थे और एक बात जो पहला था गुप्तचर ने बताया वो चोर था ही नहीं वास्तों में उस पर जूटा आरोप लगाया गया था वो चोर तो था ही नहीं उस पर जूटा आरोप था और दूसरा जो था वो भी चोर नहीं था चोर ने अपना चोरी का सामान उसके घर में रखा दिया था इसलिए पकड़ा गया और यह जो तीसरा था इसने चोरी की थी पर इसने जिसके यहां चोरी की थी जिस बगीचे में फलो की चोरी की थी अब वो उसी फलो के बगीचे में काम करता है, नोकरी करता है और खुश है वहाई उसको उसमें जौब ले लिया, अब रही बात चौथे की तो चौथा गुप्तचर कहता है, जिसको आपने ये सजा देती कि गदे पर बिठा कर, मुंडन करा कर, गाउ में घुमा रहे हैं तो उसको अचानक उसकी पत्नी दिग गई और ओपत्नी तो जो और से कहता है, कि पानी तियार रखना मैं बच्चों को गुमा कि लाता हूँ एक अपराद, एक सजा, तीन, चार अपरादी, और हर एक की प्रतिक्रिया अलग, अलग पहले जो दो थे, वो है अति सम्वेदंशिल व्यक्तित्वा, और ये जो व्यक्तित्वा होते हैं, बहुत अच्छे लोग होते हैं तो सबसे पहले हम जो समवेदन शील विक्तित्व है sensitive nature जिनका है उनके अंदर क्या अच्छा ही है उसकी चर्चा करेंगे और फिर अपने topic पर रहेंगे क्योंकि हमारा topic अच्छा ही वाला नहीं है कुछ और है तो सबसे पहला तो जो HSP होते है highly sensitive person HSP जो होते है बहुत समवेदन शील है उनमें क्या खुबिया होती है दूसरे के दर्द को महसूस कर सकते है empathy होती है सहानुभूती और समानुभूती बहुत ज़्यादा होती है रहम दिल होती है दूसरे के दुख को देख नहीं सकते कोई भीकारी अगर दिग गया तो घर पे लेके आ जाए बहुत रहम दिल होते है दाता होते है दूसरे के दर्द को समझ सकते है और अपने आपको संपूर्न रूपा स्वाहा कर देते है अगर समझ में आ गया कि यही जीवन है यही लक्ष है और यही सब कुछ है उस हाई एम के प्रती उस लक्ष के प्रती अपने सर्वस्व समर्पन करते थे बिलकुल जाटकू होते सोचते नहीं है तो दे दी स्वाह कर दी तो जो सेंसिटिव एक्तित्व होते है उनको दर्द महसूस होता है दूसरों का फील होता है और वो कुछ भी करने को तैयर होते है और सहन करने को भी तैयर होते है बहुत दूसरों के लिए सहन करते है अपनी खुशियों का त्याक करते है दूसरों के लिए अपना सर्वस्व बहा देते है दूसरों की खुशियों के लिए कुछ भी सोचते नहीं है कि मेरा क्या होगा वो निस्वार्थ होते है most of the time ये इन में खूबिया होती है HSP में परंतु हमारा टॉपिक है मैं लिखा है जजबात इस ब्रामण जीवन में इस अध्यात्निक जीवन में सम्वेधन शील होना बहुत अच्छी बात है परंतु सम्वेधन शील होने में बहुत सारे तोश खोट भी है अगर व्यक्ति ऐसा ही सम्वेधन शील रहा तो दुखी होते रहेगा क्योंकि ये मारग अगनी पत है और यहाँ पर सिक सिक जुग जुग परना मरमर है यहाँ पर धेर सारे हिसाब किताब हिसाब किताब का अंबार लगा हुआ है ब्रामन बनने के बाद सब चल वोता है पहले इतना पता नहीं था तत्थे नहीं जैसे क्योंकि इसी परिवार से बिछड़े थे एक एक बिल्कुल पटक रहा है ऐसे आजाओ आजाओ अभी तक तो इदर छोटे मोटे पहलवान थे दुनिया भी पहलवान उसे मुझा बला था जब ग्यान में नहीं थे जैसे इस आखड़ा में प्रवेश किया यहाँ एक से बढ़कर एक खड़ाई है बिल्कुल पचाड़ने के लिए तो एक से एक रुस्तम यहाँ बैठे है तो इनी के साथ हमारी लड़ाई है यह ब्रामन परिवार एक आखड़ा है और एक एक ब्रामन आत्मा पहलवान है जिसने हमारी कुष्टी है दंगल एक-एक ब्रामन आतमा किस्त यह अचानक वार करते हैं कभी भी आ जाते हैं ऐसे परिवार में ऐसे आखाडे में ऐसी मैच में ऐसे ग्राउंड में ऐसे धर्मक्षेत्र, कुरुक्षेत्र ऐसे पानिपत के युद्ध में यहां समेदन शीलता नहीं चलेगी यहां तो बहुत कठोर चिकना घड़ा भव कबरदान बाप से लेना पड़ेगा तो भी काम होगा नहीं तो दुखी हो जाएगी जेतना आतमा बहुत तर्थ से भर जाएगी और जैसे कहा हर व्यक्ति अलग-अलग प्रतिक्रिया देता है जैसे उस परिस्तिती में पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा चारों की अलग प्रतिक्रिया इसका मतलब यह नहीं हम चौथे जैसा बन जाए यह भी नहीं कह रहे समवेदन शील होना चीए पर कहां समवेदन शील होना और कहां सम्वेदंशिल नहीं होना कहां पर किसी चीज़ का अपने ओपर प्रभावनी होने देना कहां पर बहुत फील कर लेना चीज़ों को और तुरंट बदलावला लेना पुर्शार्त का जो मार गया है ग्यान और योग में वहां सम्वेदंशिल रहना है परन्तु परिस्थितिया और ये बहुत सारी दूसरों की कही हुई बाते और दूसरों का व्योहार हिसाब किताब यहाँ पर तो बेहिस उर्दु में शब्द है बेहिस इंसेंसिट्यू तरह भी असर नहीं प्रभावनी ऐसा रहना है और एक दूसरी बात इसी से जुड़ी हुई है हर परिस्थिति का प्रतेक पर अलग अलग प्रभाव पड़ता है जैसे तीन मित्र एक फंक्शन में जाते हैं और सबसे सामने वाली सीट पर बेढ़ जाते हैं क्योंकि अभी कोई आया नहीं है तो अग्दम सामने वाली सीट प रूकते हुए मानुभाव पड़ते हैं उनकी कार चमचमती है, रुकती है सारा जुलूस उनके पीछे प्रोग्राम रुक जाता है सब उनके पीछे और वो सहिएँ हो जो लेते होए आ गयाता हैर ये तीनों को देखता है और ऐसा कटाक्ष, ऐसा दृष्टी पात करता है कि उठो यहां से अब उनको वहां से उठा देते और वो तीनों बिचारे खड़े होकर देखते रहते मान उभाव, चीफ गेस्ट, उनकी पत्नी और बेटा वहां बेट जाते और फिर प्रोग्राम चालू होता है उसके बीच में अनौस्मेंट होता है चीफ गेस्ट की तरफ से एक लाख, एकचार रुपे का चेक इस फंक्शन के लिए और तादियों की गड़गड़ा हट अब यह तीन मित्र सोचने में लगते हैं, सोचना चालू करते हैं पहला सोचता है अगर मेरे भाग्य में होता है तो इसके घर जनम दे लेता मैंने अगर यह खुरसी मेरे भाग्य में होती तो मेरा जनम ही इसके घर होना चाहिए था दुखी हो जाता है गमगीन बहुत उदास हो जाता है यह पहली प्रतिक्रिया दूसरा सोचता है चाहे अब कुछ भी हो जाए मुझे धन्वान बनना ही है सीधी उंगली से नहीं तो तेड़ी उंगली से कैसे भी करके साम दाम दंडबेत सब लगा दूँगा कपट छल जो करना है करूँगा पर मुझे धनपती बनना ही है तीसरा सोचता है यह समाज धन से ना पाजाता है ऐसे समाज के विरुद्ध मैं विद्रो करूँगा और वो विद्रो ही बन जाता है परिस्तिती एक अपमान एक सा तीनों का पर तीन नमूने अलग-अलग तयार हुए पहला दुखी हो गया उदास हो गया भाग्य को लाया दूसरे ने चल का मार्ग अपनाने की ठानी और तीसरे ने वित्रो का मार्ग हमारे जीवन में भी परिस्तिती आएगी ऐसा बहुत कुछ होगा वो जो सूरज रहे जलते रहना में बताया क्या क्या होगा वो सब कुछ होगा उसमें अब मैं क्या करता हूँ HSP बन जाता हूँ चुई मुई बन जाता हूँ चुई मुई का जाड देखा है न हाथ लगाओ तो मुर जा जाता है वो मुझे बनना है अग्या आचल अडोल खड़े रहना है तो अभी सबसे पहला वो तो देख लिया क्या फाइदे है sensitive विक्तिक है सबसे पहला चोटी चोटी बातों को फील करते है क्या करते है चोटी चोटी बातों को बहुत अंदर फील करते है बहुत अंदर से फील करते है उसको कि मुझे ऐसा कहा सब के सामने ऐसा कहा मुझे ऐसा कहा हम तो यहां सेवा के लिए आये थे और किसी ने कहा दिया धर्मशाला समझके रखा है किया कब जाओगे कितना खुग गया कितनी भावना से आये थे किसने ऐसा कहा दिया हमको एकदम दिल तूड़ गया अब हम कल के आभी क्या भी निकल रहे अभी जा रहे हम नहीं आएंगे वी वापस मदवन फील करते जैसे इसके पहले भी बताया था एक कुमार ओपिडी में आगया था इतना रो रहा था इतना रो रहा था हमने कहा क्या हुआ वो कह रहे थे मदुबन निवासियो की लाइन लगी थी तोली मिल रहे थी हम भी खड़े होगे जाके और किसी ने कहती है रहे मदुबन निवासियो की तुम नहीं हो निकलो बाहर तो हमने खाए अच्छी बात है ना जब सिवाधरियो की लाइन लगे तो उसमें खड़े हो ना तुम फील हो गया उसको बहुत पर सब वनवन की काठी है इतर सब अलग अलग है किसका क्या संसकार सबाओ कब प्रगट हो जाए निकल जाए बाहर बता थोड़ी सकते तो हस्पी अर्थाथ छोड़ी बातों को फील करते दूसरा हस्पी अर्थाथ हर चीज़ को परसनली लेते उसको कहते है यह जान बूच कर मेरे लिए का मुझे टारगेट बनाना था वो व्यक्ति को तो पता ही नहीं जो कह रहा है वो तो उसने जनरल में कह दिया पर उसने क्या लिए चान बूच के मुझे चान बूच के कहा है कोमेंट यह था न यह मेरे लिए था इंडारिक था यह double standard वाक्यों था ये कहे निगाए उधर थी क्या कहते है उसको आके कहीं पे निगाए और कहीं पे निशाना था निशाना तो इधर था कहे उधर रहा था पर बोल इधर रहा था तो उनको क्या होता है second हर चीज़ को क्या करते है personally लेते है तीसरा रूठना और रूसना इसके बहुत सारे सेशन्स चलते है रूठना रूसना रूठना रूसना और फिर उनको मनाANA उनकी इच्छा होती कि दूसरे उनको मनाए ये भी बहुत जदा इच्छा होती है और जब तक कोई बनानी नहीं आता है तब तो अच्छा भी नहीं लगता है तो रूटना रूसना मनाना ये तीनों के multiple sessions जीवन में चालू रहते हैं चाहे WhatsApp पर चाहे messages के द्वारा चाहे call के द्वारा चाहे बात करने चालू रहते हैं इसके तीन category देवास्तों में HSP के पहला sensitivity sensitivity अपने प्रती एक दूसरों के प्रती और तीसरा वायू मंदल के प्रती ऐसी तीन category है HSP की तो हर चीज़ को क्या करते हो deeply feel करते हैं परसनली ले ले लेते हैं उसके बाद में रूटना, रूसना, मनाना ये सब चालू रहते हैं उसके बाद में रोना को बीच में लाते हैं तू सब जानते हो ऐसा करता है किसे अपना कहे कोई अपना नहीं कैसे जीना मुझे मेरे खुदा बता तू है गिर रहे है आसू कैसे रुके खुदा दूाए जो है मांगी पूरी नहो रही है है सदके दिये भी है सदके सजदे किये भी फिर भी उठनी हो रहा है तो दुख की अवस्ता में प्रवेश करती है आत्मा हर चीज को फील करते करते हर चीज में दुखी होते होते हर चीज में रोती रहती है बात बात पे रोना आता है उसके बाद में जो इस तरह की आत्मा होती है जाता है, anxiety होती है बहुत बेचैनी होती है चीज़ों की बारे में क्योंकि बहुत जादा sensitive उनको बहुत अपनी परवा होती है बतलब वो यह नहीं चाहते कि मेरा impression खराब हो जाए सबके सामने बहुत जादा anxiety उसके बाद में ऐसी आत्मों में अहंकार और अभीमान अभीमान और अपमान दोनों भी बहुत जादा महसूस होता है किसी ने अपमान किया नहीं है पर अपमान महसूस होता है insult लगता है, लगती है अब किसी का उद्देश ही नहीं था तुमको insult करने का पर उसको ऐसा लगता है कि इसने मेरी insult की बिचारे सामने वाले को पता भी नी पर उसको लगता है इसमें मेरे इंसल्ट करने के लिए जान बुच के ऐसा किया और उनको ऐसा फिलिंग होती है कि सब मेरे विरुद्ध क्या कर रहे है शड़ियंतर अगर दो लोग बात कर रहे हैं और मैं पहुच जा हूँ और दोनों ने बात करना बन कर दिया तो पक्का हो गया मेरे ही बारे में बात कर रहे थे तो उनलोगों ने बात बदल दी फील कर लेते हैं बिलकुल जिस ब्रामन जीवन में ये सब होते रहता है और इसलिए तो आत्मा दुखी हो जाती है दुखी हो जाती है बहुत दुखी हो जाती है इतनी दुखा उदास हो जाती है दुख में डूब जाती है एकदम से फिर जब दुख में वेक्ति होता है तो ग्यान संबन्दी नहीं है योग कोई लेना देना ही नहीं है योग से परिवार, फ्लासेज सब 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 व्यर्थ हो जाता है एक सेकेंड में व्यर्थ कुछ भी अच्छा नहीं लगता है यहां का और फिर क्या करती है बहुत ज़्यादा सोना या बहुत ज़्यादा खाना क्या करेंगे जो अंदर खाली पना गया उसको कैसे भरेंगे अब सब से आसान तरीका है भोजन जो सामने दिख रहा है पिकनिक, भोजन, खाना, स्वाद, रस भोजन के रस में तो तपस्या का हरन कर लिया है ब्रामन परिवार में भोजन के रस ने तपस्या का पहरन किया है टेस्ट has kidnapped the penance क्या करेगी आत्मा, अंदर से खाली पन इतना है अब बाहर से भरना तो है, किस से भरेगी या तो भोजन से भरेगी, या गुमने फिरने से भरेगी फैशन से भरेगी, या सेवा से भरेगी क्योंकि तपस्या तो भर नहीं सकती क्योंकि इस अवस्त्या जाता है, क्योंकि किसी का व्यवार मेरे साथ ठीक नहीं है किसी ने मुझे गलत भोल दिया और डर रहे ता एक ह्स भी अर्थार भावीत हो बहरेता है हमेशा किस बात कब है ये दूसरे मेरे से आगे ना चले जाए इनको ज़्यादा मान मिल रहा है मुझे कम मान मिल रहा है मुझे कम महत्वा दिया जा रहा है मेरी कम खात्री हो रही है इनकी ज़्यादा खात्री हो रही है मैं क्या करूँ अब इन से आगे जाने के लिए इरशा भी होती है भेजे नहीं होती है अजीब सी भेवीद रहती है आगे मेरा क्या होगा बहुत सेंसिट्यूट ही है और दूसरों की कोई खराब नियोस सुनी जैसे किसी कुमार ने सुन लिया एक दूसरा कुमार 40 साल ग्यान में था ग्यान छोड़ दिया एकदम से अंदर हलचलोने लगती है बहुत भेंगर हलचलोती है अगे मेरा भी ऐसा हो जाए तो कुमार बहुत अलपाया यू होते है कुमारिया लंबा चल जाती है ग्यान में कुमारिया लंबा चलती है क्योंकि सेंटर पर चली जाती है तो लंबा चलती है कुमार 40 साल को क्रॉस करने वाले जो है वो महारती समझ लोन को जो भी 40 साल जिनोंने क्रॉस कर लिया और अभी भी कुमार है वो बहुत बड़े योगी है क्योंकि और ग्रोध एंगर भी आता है और क्या करते है ब्लेम गेम करते है फिर दूसरों को दोश करते है या तो self victimization करते है अपने आपको दोशी ठहराते हैं समझते हैं ये सब जो है ये सब मिल के मुझे torture करने वाले हैं ये सब मिल के मुझे बहुत सताने वाले लोग है ये कोई साधे लोग निये ताना शाय किये किया उपर इन सब ने मुझे सताया है इन सब ने मेरे साथ बुरा किया है इन सब ने plot किये, scheme किये मेरे विरुद ये विचार आते रहते हैं दोनो दोनो चीज़े होती है एक तो blame भी करते हैं और साथ में खुद को भी victimize करते हैं कि मुझे victim बनाए गया है ये HSP छुई मुई feeling एक तो ये हो गया खुद के बारे में फिर है एक दूसरा है इसका दूसरों के बारे में feeling जाता दूसरों के साथ थोड़ा भी अन्याय हुआ मेरा उसमें कोई हाथ रोल नहीं है इसने उसको कुछ बोल दिया इतना क्यों बोला इतना नहीं बोलना चाहिए था और खुद दुखी है या किसी पर अन्या है हो रहा है खुद कुछ नहीं कर सकते पर दुखी जरूर हो जाते ऐसा नहीं होना चाहिए ये भी HSP की कैटेगरी है और तीसरा है वायूमंडल भीड में डर लगता है सब के सामने, पब्लिक के सामने डर लगता है एक साथ गलानी हो गई तो उसकी बहुत चिंता होती बहुत जादा डर लगता है और डिप्रेशन में चल जाते सबने मिलके एक साथ कुछ विरोध कर दिया उदास ये सारी कैटेगरी है एच्छे स्बीक है तो अभी प्रशन है क्या किया जाए क्या किया जाए और दूसरी बात अब रत्याशित रहते हैं अन्प्रेडिक्टेबल ये परसनेलिटी ऐसी है अभी अभी खुश अभी अभी उदास अभी अभी नाराज अभी बहुत अच्छे कब क्या होगा बता नहीं सकते अभी अच्छे से बात कर रहे है पर दो मिनिट के बात उदास हो गए एकदम गुसा एकदम नाराज मूड फ्लक्टुएशन बहुत ज़ादा है बहुत मूड ज़ादा चेंज होते रहता है अभी अभी प्यार से वर जाएंगे और अभी अभी उसी वेक्ते के लिए ग्रिना नफरत अभी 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 प्यार से कहेंगे थोड़ी दिर में उसको खरोचेंगे लव-हेट रिलेशन्शिप खरोचेंगे भी उसको और प्यार भी उसी को करेंगे यही चालू रहता है मना स्थिती एकरस नहीं है स्टेबल नहीं है बिलकुल भी यह सारी बाते होती रहती है अब इस से मुक्त कैसे हो यह प्रशन है क्या किया जाए बाब बताओ क्या किया जाए कि इस तरह का व्यक्तित्व हम में भी बहुत सुछ समाया हुआ है हर एक में है यह क्योंकि कहा न यह सेंसिटिविटी कब HSP बन जाता है यह जो सीमा रेखा है बहुत थिन बहुत ही पदली है हाँ रोते रहते है रोते रहते है बहुत रोते है किसी को देखा मतलब यह होगा दूसरों के प्रति सेंसिटिव दूसरों के दुख को देख नहीं सकते कोई बुरा सीन आ गया ना बिलकुल टीवी बंथ बिलकुल सहनी नहीं होता है उनसे इतना दर लगता है उसे तब क्या किया जाए इससे छूटने के लिए क्या किया जाए सबसे पहले तो एक कुछ तो सुमान लेना पड़ेगा मैं कौन हूँ? अच्छा लडोल आत्मा हूँ मैं शक्तिशाली आत्मा हूँ प्रभावित होने वाली आत्मा नहीं हूँ छोटी छोटी बातों से रूटने वाली रूसने वाली उदास होने वाली दास बनने वाली छुई मुई पीलिंग देवी यह जब मैं नहीं हूँ थोड़े पावरफुल सुमान लेने पड़ेंगे जिसको पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता हो उल्टा गड़ा, चिकना गड़ा साक्षी हूँ मैं सबसे पहले तो कुछ सुमान का गहराई में जाके अब बहस करना पड़ेगा पहले तो यह मानना पड़ेगा यह मुझ में है यह मैं होता हूँ मेरे साथ ऐसा होता है है ऐसा, मैं होता हूँ दुखी होता हूँ, उदास होता हूँ पिछले एक साल मैं पता नहीं कितनी पार उदास होगया कितनी पार आसु है तो इसको पर आएंगे उसके पर सबसे पहले तो सुमान, दूसरा accept the reality इस reality को स्विकार करना पड़ेगा कि यह चीजे ऐसी है वो मुख्य मंत्री है, वो महानु भाव है आया उसको पहली सीट दी गई हम क्यों बैटे वहाँ पहले ही बात तो हमको बैटना ही नहीं चाहिए था, पीछे बैटना चाहिए था पहले ही वहाँ जाके बैट गए और फिर दुखी हो रहे है उड़ जाओ, आने से पहले ही उड़ जाओ उससे क्या हमारा मान कम होने वाला है वो तीनों की ही जो प्रतिक्रिया थी पहले की, दुसरे की, तिसरे की ना तो विद्रो करना है, क्यों विद्रो करना है, जोड़ो, साक्षी हो जाओ बेटे तो बेटे ना ही दुकी होना है कि वो मेरे भाग्य में नहीं है और पीच वाला, मैं भी ऐसा धन पती बनूँगा ऐसा सोच नहीं किया उशक्ता नहीं, तीनों ही गलत है उसमें तो यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, स्विकार कर लो, कि यह ऐसा है, मैं उसको स्विकार करता हूँ, ऐसी है, उसको एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है एक्सेप्ट रियालिटी, उसके बाद है फेस्ट रियालिटी, उस रियालिटी का, उसका सामना भी करो उसका, यह सारी शक्तियों को इमर्च करना पड़ेगा यहाँ पर, उस reality का स्वामना करो, चीजे ऐसी ही है यहाँ पर hire किये, किसी को ज़्यादा सम्मान मिलेगा, किसी को कम सम्मान मिलेगा अब किसी को ज़्यादा मिल रहा है, मतलब यह नहीं कि वो ऊचा हो गया और हम कम हो गए ऐसा थोड़ी नहीं मनुश्यों का दियो हुए सम्भान के आधार से पत थोड़ी नहीं मिलने वाले He that is the first shall be the last He that is last shall be the first in my kingdom Jesus कहता है जो यहाँ पर पहले है वो मेरे राज्य में पीछे होगा जो यहाँ सबसे पीछे है वो मेरे राज्य में सबसे पहला होगा जो बहुत आगे आगे करता है फोटो खिच रहा है यह कर रहे है गूम रहे है ऐसे कि उनको ज्यादा सम्भान टीवी पे आ रहे है मतलब उनका ज्यादा माने वो बड़े महराज बनेंगे जो center में in charge है वो महराज बनेंगे ऐसा है student सोचेंगे हम क्या बनेंगे फिर दास दासी इसका आधार वो नहीं है आधार कुछ और है आधार स्थिति है आधार पवित्रता है वो तो हिसाब है वो तो कर्मबंदन है चुक्तू हो रहे हैं सारे कोई कुछ बना कोई कुछ बना कोई डॉक्टर बना कोई इंजिनियर बना कोई कुछ भी नहीं बना ये सब से कोई लेना देना नहीं है पद का ये दुनिया के कलियोगी की पद भी डिगरी है सारी इससे क्या लेना देना अगला अपिक्षा है नहीं रखना किसी से अपिक्षा मत रखो कि ये मुझे सम्मान दे, मान दे केर दे, लव दे, केर दे ये सब चीजे मेरी खात्री करे, ऐसा करे वैसा करे, पूछे क्यों? मुझे इस्तुती करे मेरी, कहें कि तुमने बहुत अच्छी सेवा की, कितना सेवा करते हो तुम, ठकते नहीं हैं? थोड़ा आराम भी करा करो ना, कितना करोगे? थोड़ा अपने सेहत का भी ध्यान रखा करो, अच्छा रखता है, ऐसा कोई बोलता है, तहां, इदर थंड़क पहुँचती है, कोई है, मेरा भी देखने वाला, पूछने वाला, खाना खाया की नहीं, कल भी नहीं खाया ता, आज कहा नहीं, आज क्यों नहीं खाया? कोई पूछता हु रहा है? हैसेश्पी से मुक्त होना है हरथाथ, जीरो एक्सपेक्टेशन पॉलिसी, यहां किसी से कुछ भी एक्सपेक्ट मत करो, कुछ भी नहीं, और जितना एक्सपेक्ट करेंगी, उतना दुख ही होते रहेंगे, उसके बाद में संबंदों में डिटैच्मेंट लानी है, आपसी जो संबंद है, उसमें अपने डिटैच्मेंट लेवल को बढ़ाना है, अब यभी बात किया, काम पूरा हुआ हो गया, हतम, किसे कुछ बात करने के आउशक्ट नहीं है, डिटैच्र, जो जितना संबंदों में डिटैच है, वो उतना स्टेबल है, जो जितना इनवॉल है लोगों में, इधर बात, उधर बात, और फिर क्या चल रहा है, और फिर उधर का बताओ, आज कितने लोग थे, कितने स्टुडेंट आये थे क्लास में, आज फिर ठीक रहा के सब, आज फिर भोग में क्या बनाया, स्टुडेंट कंट्रोल में तो है न क्या करना है तुमको HSP अर्थाद संबंदों में detached HSP से मुक्त होने के लिए क्या करना पड़ेगा Detachment लाना पड़ेगा उसके बाद में सहन शिलता यहाँ पर बहुत सारी चीजें ऐसी देखने को मिलेगी सुनने को मिलेगी गुजरना पड़ेगा जिसके लिए हम कुछ नहीं कर सकते एकी चीज़ कर सकते वो चुप चाप सहन कर लो देख लो समालो अंदर सहन कर लो बस चुप हो जाओ हर चीज़ में कुछ करना ही तुमको किसने बोलाए कुछ करने के लिए कुछ करना ही नहीं है चुप हो जाओ बस यही विदी है सेल्फ सेफटी की कुछ भी नहीं करना चुप चाप साक्षियों कर देख लो क्योंकि इन वाल कुदे हर किसी के जंगडे में तो गए कुदने के संसकार ज़दा है उसके बाद में ड्रामा इस ड्रामा को भी समझो कि यहाँ पर सब आत्माओं का अपना अपना हिसाब है हर एक का पार्ट चुकतू हो रहा है हिसाब चुकतू हो रहा है इसने उसको बहुत डाट लिया हमको लगता है यह गलत है नहीं करना चाहिए क्यों गलत है वैसे ही होना चाहिए यह ड्रामा नयाय का रही है कल्यान का रही है जैसे एक सादू गुजर रहा था उसने देखा एक मोटा ताजा व्यक्ति एक पतले दुबले व्यक्ति को मार रहा है बिचारा संतरिदय नवनीत समाना दया आ गई उसको उसने का छोड़ो क्या कर रहे हो तुम इतना अत्याचार करते हो इतना कमजोर आदमी को मार रहे हो और उसको छुड़ाता है और कमजोर भाग जाता है वो कहते है आपने क्या कर रहे है वो चोड़ था मेरा सामान लेके भाग गया हो तो क्योंकि जो हम देख रहे हैं वैसे चीज़े है नहीं हमको लग रहा है कोई कितना निरप्रादी है निरदोश है, इननसेंट है उस पर इतना अट्य चार हो रहे है हो सकता है, वो सबसे बड़ा शड़ें तरकारी है सब उसी का किया धरा है जरूरी नहीं एगी, जो जैसा दिख रहा है वैसा ही है और इस ड्रामा में हर एक के साथ जो हो रहा है बहुत अच्छा हो रहा है कुछ न कुछ उसमें कल्यान छिपा हुआ है, समाया हुआ है किसी के साथ कोई अन्याए नहीं है फाइनल ड्रामा की अनुसार देखा जाए तो ये तो भगवान नहीं कुद पड़ा हो ता बीच में ये क्या कर रहे हो रुको मैं आया हूँ तो हस्पी से मुक्त होना है छोई मुई ये अवस्ता हमारी नारे छोटी छोटी बात में रूट ना रूस ना छोटी छोटी बात में डिस्टर्ड होना छोटी छोटी बात में कन्फ्यूद हो जाना छोटी छोटी बात में योग अपना खतम कर देना छोटी छोटी बात में रोते रहना छोटी छोटी बात में दूसरों को फोन करके एक एक घंटे तक सुनाना मेरी आप भी थी मेरे ताथ यह यह हुआ कुछ तो बताओ कुछ करू मैं बताओ खाली सुनो तो अच्छा लगता है हर व्यक्ति एक कंदे की तलाश है उसे रोती वोई आखों को कंदे की तलाश है जिस पर रख के रोए कंदा मिल जाए तो अच्छा लगता है नो एक्सपेक्टेशन्स सहन करना सामना करना एकसेप्ट करना ड्रामा के रास को पका करना स्वमान का अभ्यास करना और यह सेंसिट्यू समवे दिन छिल नेचर चुई मुई अवस्था से स्वम को मुक्त करना यहां बहुत सहन करना है तीर यह लगे रहेंगे बहुत सारे तीर खाना पड़ेगा भिश्म पितावा ब्रह्मचरे का अब रद्ध धरन किया है तो तीर तो सब लगेंगे लगने तो सहन करो बहुत सुख है उसमें भी हिसाब चुक्तू हो जाएंगे और आवभान करो जिसको जो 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 बोलना है जल्दी आजाओ जो जो गलानी करने वाले अभी तक कहा थे अरे मुझे वापस जाना है तुम्हारी गलानी रह गई तो मैं जानी पाऊंगा जल्दी जल्दी आजाओ गलानी वाले अब गलानी वाले कौन है तुम्हारी तुम्हारी नेक्स अपमान करने वाले कौन-कौन बच्चा है हाथ खड़ा करो कौन-कौन है जो अभी तक जिसने निंदा नहीं की विरोध नहीं किया कोई रोडे नहीं डाले जो जो है जिसके साथ जो जो हिसाब है फटा फटा हो, हिसाब चुक तो करो क्योंकि हमको जाना है यहां हम केवल निमित मात्र रुके हुए यह सेवा सब खिलोना है बाबा ने हाथ में दिया है उनको तो अपने हिसाब पूरे करने है वैसे भी होने ही वाले है तो यहां पर छोटी-छोटी बातों से डिस्टर्ब नहीं होना है, सहनशीलता धारन करनी है साहस धारन करना है और अचला डोल रहना है कुछ भी हो जाए, रोना नहीं है कुछ भी हो जाए, कैसा भी हो जाए कितनी भी परिस्टिती के, अपना योग का चाठ हमेशा आगे रहे ठीक so हमेशा क्या करना है, खुश रहना है सदा, खुश रहो, मुस्कुराते, रहो और क्या है गीत? मिलन प्यारे प्रबुसे, मनाते रहो ऐसी हमारी आवस्ता, रोने वाली आवस्ता नहीं हो सदाफ फुष रहो मुस्कुराते रहो मुस्कुराते रहो मिलन प्यारे कभू से मना के रहो सदाफ फुष रहो अच्छा हुआ जो हुआ क्यों डरे अच्छा ही होगा फिकर क्यों करे हर बात में सबका कल्यान है हर बात में सबका कल्यान है फुषी का मरम ये सुनाते रहो सदाफ फुष रहो मुस्कुराते रहो बाताना फुषी का लुटाते रहो सदाफ फुष रहो चलो कुछ कहा किसने क्या हो गया खुषी खो गई मानो सब खो गया चलो कुछ कहा किसने क्या हो गया खुषी खो गई मानो सब खो गया खुषी जैसे कोई दवाही नहीं ये अम्रित है सब को पिलाते रहो गाते रहो उन गुनाते रहो मिलन क्यारे प्रभू से मनाते रहो सदाफ खुष रहो रहो सब्सक्राइब आहने हम वतुष सब्सक्राइब सन्माव